नमस्कार दोस्तों, Study Buddyzz में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में chapter 6 के पार्ट 5 को डिस्कस करेंगे। इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को डिस्कस करेंगे। देखिए, आप जब कोई भी चैप्टर पढ़ रहे होते हैं तो उसमें ना कुछ टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट आती हैं, जैसे कि न्यायिक सक्रियता क्या होती है, न्यायिक पुनर्अवलोकन क्या होता है, न्यायिक समीक्षा क्या होती है और जनहित याचिका किसे कहते हैं, जिसको पीआईएल कहते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। ठीक है, इस चार्ट की मदद से समझेंगे कि जुडिशियल रिव्यू यानी कि न्यायिक समीक्षा और जुडिशियल एक्टिविज्म न्यायिक सक्रियता होती क्या है। काफ़ी बच्चों को इन टर्म्स में कंफ्यूजन होती है, तो बहुत आसानी से समझाने की कोशिश की है। तो आइए अपने डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों, हम डिस्कस करते हैं अपने इस इंपॉर्टेंट टॉपिक को, न्यायिक सक्रियता। देखिए, ये कुछ ऐसी टर्म्स हैं जो आपके एग्जाम्स में आती हैं। ठीक है, इस चैप्टर में या इस टॉपिक में जो हम टर्म्स डिस्कस करेंगे वो तीन टर्म्स होंगी। पहली है न्यायिक सक्रियता, ये आपके दो दो नंबर के क्वेश्चंस में आते हैं और लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकता है। ठीक है, पहली है न्यायिक सक्रियता, इसी के साथ दूसरी टर्म आती है न्यायिक समीक्षा। आपने सुना होगा जुडिशियल रिव्यू के बारे में, तो ये दोनों क्योंकि मिलती जुलती टर्म्स हैं, इनको साथ में कर लेंगे। और तीसरी टर्म है जनहित याचिका, इन तीनों को अच्छे से समझेंगे। देखिए, आ, पहले से ना न्यायपालिका न्यायिक समीक्षा तो करती आ रही है। न्यायिक समीक्षा का मतलब होता है कि जब भी कोई कानून सरकार लाती है, ठीक है ना, मैंने आपको क्या बताया कि सरकार जो है कोई कानून पास कर सकती है, मतलब सरकार बनाने, कानून बनाने का काम सरकार का ही तो है। जब वो कानून बनाया जाता है, कानून बनाने के बाद ये जो चेक किया जाता है ना कि वो कानून संविधान के अनुसार है या नहीं है, उसी को कहा जाता है न्यायिक समीक्षा। ठीक है, इस बारे में मैं भी आपको बताऊंगा। तो ये तो पहले से चल रहा था। तो न्यायिक सक्रियता या जनहित याचिका जब से आई है तब से माना जा रहा है कि न्यायपालिका ने बहुत अच्छे से लोगों के लिए, आम लोगों के लिए भी काम करना स्टार्ट किया है। ठीक है, इस बारे में हम अभी डिस्कस करते हैं। पहले इन दोनों टर्म्स को समझते हैं, न्यायिक सक्रियता क्या होती है और न्यायिक समीक्षा क्या होती है। ठीक है, इसको समझते हैं हम एक एनिमेशन या फोटो के माध्यम से, जो यहाँ पे समझेंगे, ये यहाँ से। देखिए दोस्तों, यहाँ पर दो टर्म्स को हम समझेंगे। एक होगा जुडिशियल रिव्यू, जिसको कहते हैं न्यायिक समीक्षा। दूसरा होगा जुडिशियल एक्टिविज्म, जिसको कहते हैं न्यायिक सक्रियता। ठीक है ना, ये दोनों टर्म्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन दोनों टर्म्स से आपके पास क्वेश्चन आ जाते हैं और आपको समझनी भी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले समझते हैं इस टर्म को, जुडिशियल रिव्यू को। ठीक है, तो जुडिशियल रिव्यू को आप समझते हैं। यहाँ पर ना इन जज जज साहब को देखिए, ये जो जज साहब हैं, जज साहब क्या कर रहे हैं, जज साहब यहाँ पर ये बता रहे हैं कि ये देखिए, ये जो कानून आपने जो बनाया है, ये जो कानून सरकार ने बनाया है, उसकी समीक्षा की जा रही है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सरकार का काम है, जो सरकार है उसका काम है कानून बनाना।
और न्यायपालिका का काम है कानून को चेक करना कि वो कानून संविधान के अनुसार बनाया गया है या नहीं बनाया गया है। तो भैया कोई एक ऐसी प्रक्रिया तो होगी ना जिससे कि उस कानून को दोबारा से देखा जाएगा, यानी कि रिव्यू किया जाएगा कि भाई वो कानून संविधान के अनुसार है या नहीं है। इसको कहा जाता है न्यायिक समीक्षा। जब न्यायालय उस कानून की या जो सरकार ने बनाया है उसकी समीक्षा करते हैं, यानी कि जांच करते हैं कि क्या वो कानून संविधान के अनुसार बनाया गया है या नहीं बनाया गया है, इसको कहते हैं जुडिशियल रिव्यू। ठीक है, अब आते हैं हमारे इस टॉपिक पर सेकंड नंबर पे, जुडिशियल एक्टिविज्म। एक्टिविज्म को हिंदी में कहा जाता है सक्रियता। ठीक है ना, न्यायिक सक्रियता जो हमारा अभी टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो यही है, न्यायिक सक्रियता। इसको समझिए क्या है। यहाँ पर तो जज साहब इशारा कर रहे हैं कि भाई ये कानून देखो, ये कानून कैसा बनाया है तुमने, हम इसको चेक करेंगे। ठीक है ना, ये तो यहाँ पर है। दूसरे यहाँ पर आप देखिए जो सक्रियता वाले जो जज साहब हैं, ये जज साहब गुस्से में हैं। गुस्से में क्यों है? क्योंकि ये बहुत एक्टिव हो रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि भाई जो सरकार है उसको ये काम करने चाहिए, ऐसी कानून बनाने चाहिए, सरकार को ऐसी नीतियाँ बनानी चाहिए। ठीक है, यदि कोई कानून है और वो ठीक से लागू नहीं हो रहा तो आप लागू करो। मतलब ये गुस्से में है ना, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये जो गुस्से में है, ये सक्रिय रूप से अपना रोल प्ले कर रहे हैं और बोल रहे हैं सरकार तुम ऐसा करो। जो विधायिका है, विधायिका का काम है कानून बनाना, तो कानून जो अगर आप विधायिका ने कोई कानून नहीं बनाया है तो कानून बनाओ। कार्यपालिका ने अगर कोई कानून लागू ठीक से नहीं किया है तो उसको बोलेंगे तुम कानून ठीक से लागू करो। ये है न्यायिक सक्रियता, यानी कि जब जुडिशरी यानी कि न्यायपालिका सक्रिय रूप से अपना रोल प्ले करे तो उसको बोलेंगे न्यायिक सक्रियता। इस बारे में हम आगे भी अपनी बुक से डिस्कस करते हैं, ठीक है ना, आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। तो न्यायिक सक्रियता जो है आज की डेट में आपने सुना होगा जनहित याचिका। जनहित याचिका जो है उसको अब पहले इसको समझते हैं, ये जनहित याचिका क्या है, ये तीसरी टर्म है, ठीक है ना। जनहित याचिका क्या होती है, देखिए अब याचिका का मतलब क्या होता है कि किसी भी तरह का एक प्रार्थना पत्र देना, याचिका देना। एग्जाम्पल अगर मैं लूँ कि जैसे जब आप स्कूल में, जब हम देखते हैं स्कूल में जब हमारी तबीयत ख़राब होती है तो हम क्या करते हैं, अपने क्लास टीचर को जो है एक याचिका देते हैं, एक प्रार्थना पत्र देते हैं कि आज मेरी तबीयत ख़राब है और मैं नहीं आ पाऊँगा या नहीं आ पाऊँगी, ठीक है ना। हम याचिका देते हैं ना और उसके बाद वो उस पर सुनवाई करते हैं। तो सेम एज जनता के हित के लिए जो प्रार्थना पत्र दिया जाएगा, ठीक है ना, वो किसको दिया जाएगा, वो हम, वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो कहते हैं कि वो हमें दो, अगर कोई समस्याएं आ रही हैं जिसको आम लोग सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं उसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। इस बारे में हम आगे डिस्कस करते हैं तो आपको और क्लियर हो जाएगा।
यहाँ देखिए, जनहित याचिका क्या है, इसकी शुरुआत कब हुई। पीएन भगवती साहब जो हमारे डॉक्टर, वो जो पीएन भगवती जी जो हमारे जज साहब रहे हैं, न्यायमूर्ति पीएन भगवती, उन्होंने जनहित याचिका की शुरुआत की थी, ठीक है ना। अब क्या हुआ है, इस बात को समझिए, ये होती क्या है। देखिए, जब कोई, आपने ये देखा होगा, जब कोर्ट में लोग कब जाते हैं, कोर्ट में ना लोग तब जाते हैं ना जब उनका, मान लो ए पर्सन है, बी पर्सन है, सी पर्सन है, डी पर्सन है, कोई भी पर्सन, ए टू जेड कोई भी पर्सन है, अगर उसको कोई समस्या है, ए को समस्या है या बी को समस्या है या सी को समस्या है, तो वो बंदा कोर्ट जाएगा ना, ठीक है ना। अब आपको ये भी पता है कि कोर्ट में जाने का काम का मतलब ये है कि भाई पैसे वाला होना चाहिए बंदा, ठीक है, उसके पास पैसा होना चाहिए, थोड़ा नॉलेज होनी चाहिए, वकील करने के लिए पैसा होना चाहिए। अब नॉर्मल जो कोर्ट की प्रक्रिया होती है उसमें क्या होता है कि हर बंदा अगर उसका कोई नुकसान हुआ है तो वो कोर्ट जा सकता है। लेकिन अगर क्या ऐसा भी कोई प्रावधान है कि भैया मतलब इन लोगों का कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, ए बी सी डी किसी का कोई नुकसान नहीं हुआ है, ये दूसरे के लिए कोर्ट चले जाएं। मान लो कि कोई गरीब पर्सन है या कोई स्टूडेंट है, जैसे गरीब है, गरीब लोग हो गए, ठीक है, अब उनको जो है पीने का पानी नहीं मिल रहा है। अब आप ये बताइए कि पीने का जो पानी है वो मांगने, वो उसके लिए अगर वो कोर्ट जाते हैं तो उनके पास भाई पहली, पहली बात है पैसा ही नहीं है, तो इनकी तरफ से कौन जाएगा कोर्ट? इनकी तरफ से ये लोग या कोई भी लोग जो है जा सकते हैं। उस चीज़ के लिए जनहित याचिका लाई जाती है, ठीक है ना। अब इससे इनका क्या फ़ायदा होता है? अब यार, अब आप बताइए कि गरीब जो लोग हैं उनके पास पीने का पानी ना हो, रहने के लिए घर ना हो। जैसे आपने ये देखा होगा, जैसे अभी ठंड का मौसम चल रहा है, तो ठंड के मौसम में ना आ, जो सरकारें हैं वो क्या करती हैं, रैन बसेरे बनाती है। रैन बसेरे क्या होते हैं, आपने देखा होगा कि भाई ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास घर नहीं है, जो बहुत ज़्यादा गरीब हैं, जो सड़कों पर जीवन जीते हैं अपना, तो भाई उनको कम से कम ठंड ठंडी रातों में एक ऐसी जगह तो चाहिए ना जहाँ पर वो लोग रह सकें, ठीक है, उसके लिए रैन बसेरे बनाए जाते हैं। आपने देखा होगा ठंड के मौसम में काफ़ी लोग जो लोग दूसरों के लिए जो भला करना चाहते हैं वो कंबल डोनेट करते हैं, खाना डोनेट करते हैं, ठीक है। तो ये जो लोग हैं तो वो अपने अधिकारों के लिए, क्योंकि आप, आप मान सकते हैं एक बार जब आपने सेकंड चैप्टर पढ़ा था कि किसी भी व्यक्ति का मौलिक अधिकार जो है रोटी, कपड़ा, मकान, जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं वो तो उसका मौलिक अधिकार ही है। तो अगर उसको वो भी नहीं मिल रहा, रात गुजारने के लिए कुछ मिल नहीं रहा है, तो आम लोग जो हैं वो क्या करते हैं, उन गरीब लोगों की तरफ से रैन बसेरे के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका डालते हैं कि इन गरीब लोगों के लिए कुछ किया जाए, इनके अधिकार खतरे में हैं, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए भी, उस चीज़ के लिए जब सुप्रीम कोर्ट कोई आदेश देता है सरकार को कि आप इनके लिए रैन बसेरे बनाओ, जो लोग गरीब हैं, खाना नहीं खा सकते हैं, उनके पास पैसा नहीं है, तो उनके लिए खाने का प्रबंध करो। इसके अलावा एक एग्जांपल अगर मैं दूं ये कि पर्यावरण, जैसे पर्यावरण की सुरक्षा के लिए जो है ख़ास तौर पर पीआईएल जो लाई गई, जनहित याचिका लाई गई, जनहित याचिका को पीआईएल भी कहा जाता है, इंग्लिश में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, हिंदी में कहते हैं जनहित याचिका। इसमें क्या है, इसका एग्जाम्पल समझाता हूँ पर्यावरण का। जैसे आपने ये देखा होगा कि भाई दिल्ली का ख़ास तौर पे जो पर्यावरण है वो बहुत ज़्यादा दूषित हो रहा है। जैसे उसकी उसकी वजह क्या है, एक तो पॉल्यूशन है जो गाड़ियों का है, उसके अलावा जो कंस्ट्रक्शन होती है वो भी बहुत बड़ा उसका कारण है। अब मुझे एक बात बताइए कि जो पॉल्यूशन है ये तो वही करेगा ना जिसके पास गाड़ियाँ हैं, यानी कि जिनके पास पैसा है, गाड़ियाँ हैं, वही तो पोल्यूशन करेंगे। आम लोग जिनके पास गाड़ियाँ नहीं है, कुछ नहीं है, गरीब लोग, वो तो पोल्यूशन भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और अमीर लोग जो हैं वो पोल्यूशन करने के बावजूद भी भाई उनके पास पैसा है, मास्क है, घर अच्छा है, तो वो पोल्यूशन से बच जाते हैं, उतनी बीमारियां उनको नहीं सहनी पड़ती। लेकिन जो गरीब लोग हैं जिनके पास पैसा नहीं है, वो मास्क क्या, वो खाना उनके पास नहीं है तो मास्क क्या लेंगे, तो असली जो प्रॉब्लम है वो उनको सहन करनी पड़ती है। तो इसके लिए जो है पर्यावरण के ऊपर जो है एक जो है पिटीशन डाली गई कि सरकार को जो है मतलब सुप्रीम कोर्ट ने कहा सरकार को कि आपको इन लोगों के लिए काम करना चाहिए जो जो पोल्यूशन कर रहा है उस वही उसके लिए पे करे, ठीक है ना। दूसरी बात, अगर मान लो कि कुछ लोगों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है, ठीक है, काफ़ी जो गरीब लोग हैं पीने का पानी नहीं मिल रहा है, तो उनके लिए याचिका लाई जा सकती है। तो ये बात ना आप मोटा मोटी समझ गए होंगे। इसका मतलब है जनता के हित के लिए ये याचिकाएं लाई जाती है और इसको सुप्रीम कोर्ट जो है वो एड्रेस करता है, ठीक है ना। अब ये कब आया? ये सेवेंटी नाइनटीन सेवेंटी नाइन में आया था, ये जो जनहित याचिका का प्रावधान है 1979 में इस तरह की शुरुआत हुई थी। उनमें बोला गया कि इस मामले में जो है जनता के हित की बात की जाएगी, ठीक है, क्योंकि इस तरह के मुद्दों में जनता के हित की बात की गई है, इसलिए इनको क्या नाम दे दिया गया है, जनहित याचिका, ठीक है, ये बात समझ गए होंगे। अब अच्छा आप बताइए कि भाई किसी तरह का कानून बनाना, किसी तरह से कानून को लागू करना, ये किसका काम है? कानून बनाना तो विधायिका का काम है और कानून को लागू करना कार्यपालिका का काम है। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि भाई विधायिका को कि तुम ऐसा कानून बनाओ, अगर कानून है तो उसको लागू करो, कार्यपालिका को कह रहा है। तो इसीलिए ना यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट न्यायिक सक्रियता कर रहा है। सक्रियता का मतलब है सुप्रीम कोर्ट ज़्यादा प्रभावी रूप से जो है क्या कर रहे हैं कि भाई एक्टिव रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है ना। इसको और समझते हैं और चीज़ें क्लियर होंगी।
अब इसमें क्या है, देखिए अब इसमें क्या हुआ कि एक बात मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि भाई न्यायिक याचिका के लिए ना कहीं ऐसा नहीं है कि अगर लोग जाएं और जैसे न्यायालय में लोग जाएं, सुप्रीम कोर्ट में जाएं लोग, तब जाकर जैसे कोई ए बी सी डी कोई भी लोग अगर जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में लोगों की तरफ से मुकदमा लेके, तभी ये इसको लागू किया, मतलब न्यायिक सक्रियता या पीआईएल लाई जा सकती है, ऐसा नहीं है। बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने यदि कोई न्यूज़पेपर में कोई रिपोर्ट पढ़ ली, उनको किसी ने चिट्ठी लिख दी, तब भी सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर एक्शन ले सकते हैं, ठीक है। इसके कुछ दो ऐसे एग्जाम्पल हैं जिनके जिनसे आपको ये चीज़ें और समझ आ जाएंगी। अब ना पहला एग्जाम्पल है कुछ प्रारंभिक शुरू में जो कुछ याचिकाएं आई थी उसके बारे में। पहला एग्जाम्पल है 1979 का। ये एक केस का नाम है हुसैन खारा खातून बनाम बिहार सरकार। एक बात ध्यान रखिएगा कि आप अगर ये कहते हैं कि सर आप छोटी छोटी बातें भी समझा रहे हैं, ये तो हमारे एग्ज़ाम में नहीं आएगी। देखिए एग्ज़ाम में हर बात तो आएगी नहीं और एग्ज़ाम तो तैंतीस परसेंट वाला भी पास करता है, लेकिन ना जब आप एग्ज़ाम ये ग्यारहवीं बारहवीं पास कर लेंगे और आगे बढ़ेंगे तो आपको ना इन चीज़ों के बारे में समझ आपकी विकसित होनी चाहिए। इसलिए यहाँ पे हमारे को छोटी छोटी बातें ना समझनी ज़रूरी है, सिर्फ याद करने से वो नहीं होगा। इसलिए इस बात को समझते हैं एक एक करके। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में आई ये केस आया था सुप्रीम कोर्ट में, हुसैन खारा हुसैन नारा खातून बनाम बिहार सरकार का। इसमें एक आ, ये रहा कि समाचार पत्र में ना जो उस समय जो कैदी थे, कैदी आप समझते हैं जो जेल में जो कैदी होते हैं, उनके बारे में कुछ न्यूज़ में खबर छपी थी। उसमें ये था कि भाई क्या होता है, जैसे हमने ना याद होगा आपको चैप्टर नंबर टू में हमने जो पढ़ा था आ, मचल लालूंग का मामला, उसमें क्या था कि मचल लालूंग के ऊपर कोई आ, की लड़ाई हुई और उसके बाद जो है उसको जेल में बंद कर दिया गया। यदि आ, उस मचल लालूंग का केस जो है वो आ, मतलब वो आगे बढ़ता, अगर उसको सज़ा भी हो जाती तो मुश्किल से दो साल की, छः महीने दो साल की सज़ा होती, लेकिन उसने अपनी ज़िंदगी के तिरपन साल जो हैं वो जेल में बिता दिए, मतलब उसके केस की फिर भी सुनवाई तक नहीं हुई, ठीक है। तो ऐसे ही चल रहा था कि बिहार में की जेलों में ऐसे बहुत सारे कैदी थे जिन्होंने जो अपराध किया था उनके अपराध की सज़ा ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने, एक साल, दो साल इतनी थी, लेकिन ना वो मतलब छः महीने, एक साल या दो साल इतनी सज़ा थी, लेकिन उनकी तो सज़ा के ऊपर कोई सुनवाई ही नहीं है और वो उन्होंने काफ़ी लंबा जीवन जो है वो जेल में काट दिया था। तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने जो है कार, कार्रवाई करी और जनहित याचिका जब आई हुसैन खारा खातून नाम से, तो उसके ऊपर जो है कार्रवाई की गई, ठीक है ना।
क्योंकि ये जो जेल में कैदी हैं उन लोगों ने तो याचिका नहीं डाली ना, दूसरे लोगों ने डाली, इसलिए इसको जनहित याचिका कहेंगे। इसके अलावा मैं आपको एक बात बत-, और बताता हूँ कि जब भी बात आती है ना कि, कि भाई कैदी की बात कर देते हैं जो जेल में बंद है, तो लोगों की एक नेगेटिव माइंडसेट आ जाता है कि यार इनके लिए कुछ करना चाहिए नहीं करना चाहिए। पहली बात, आप ना आज की डेट में आप इस बात को समझिए, आप अपने आप को वहाँ पर सामने लाकर देखिए कि आप कैदी हैं, मान लो आपने कोई क्राइम किया है और आप या गलत फंसाया गया है आपको, आपके तो केस की सुनवाई तक नहीं हुई, जब तक प्रूव नहीं होगा तब तक तो आप मतलब आपको कैसे बंद रखा जा सकता है। पहली बात, अगर मान लो प्रूफ भी हो जाता है तो उसको खाना तो देंगे, खाना साफ देंगे, पीने का पानी साफ देंगे, रहने की कोई जगह देंगे, कपड़े देंगे। अगर मान लो ये सब भी नहीं दिया जा रहा है तो ये तो गलत बात है ना, ये उनके मौलिक अधिकार कैदियों के भी तो होते हैं कुछ, ठीक है। दूसरा, 1980 में तिहाड़ जेल में ना एक बंदी ने, जो एक कैदी है, उसने सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश हैं कृष्ण अय्यर, उनको एक पत्र भेज दिया। उसमें बोला गया कि भाई जो, जो हम कैदी हैं उनको बहुत ज़्यादा शारीरिक यातना है, आपने सुना होगा थर्ड डिग्री टॉर्चर, उनको बहुत ज़्यादा मारा जाता है। तो भाई इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने कार्रवाई की और उसमें बोला गया कि भाई इन, इनको ऐसा नहीं है कि आप, आपके पास ये अधिकार मिल जाता है, आप किसी को जैसे मर्जी मार सकते हैं, तो इसके ऊपर भी कार्रवाई की गई, ठीक है। आप ये बात समझ गए होंगे कि ये याचिकाएं होती क्या हैं। इन्हीं इसी के बारे में जो है यहाँ पर यही किया कहा गया है। आ, अब एक बात और यहाँ पर जो बात कही गई है कि भाई जो जनहित याचिका है ये कौन-कौन दे सकता है, ठीक है ना। जनहित याचिका में सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी तरह के मुकदमों को सुना है जिसमें शुद्ध हवा पानी की बात की गई, अच्छा जीवन पाना पूरे समाज का अधिकार है, ठीक है, आ, इसके ऊपर बात की गई। इसके अलावा यहाँ पर उन्होंने बोला है कि जो भी व्यक्ति जनसेवा की भावना से भरे जो नागरिक हैं वो जनहित याचिका दे सकते हैं, सामाजिक संगठन दे सकते हैं, वकील दे सकते हैं, उन सभी को ये याचिकाएं दायर करने की इजाज़त दी गई है, ठीक है ना। आ, अच्छा, इससे आप बताइए कि न्यायालय का जो काम है क्या वो बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा? न्यायालय का काम इस बात से बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मैंने अभी आपको जिनका नाम बताया था, न्यायमूर्ति पी एन भगवती, आ, इनका बहुत बड़ा रोल है जनहित याचिका को लाने में। इन्होंने ये बात कही कि भाई क्योंकि गरीब लोग जो हैं अपने अधिकारों की लड़ाई खुद नहीं लड़ सकते हैं, इसीलिए जो समाज के जो आ, ऐसे लोग हैं जो जागरूक नागरिक हैं या जो स्वयंसेवी संगठन हैं, उनको उनके अधिकारों के लिए सामने आना होगा। तो इसी को जो है पीआईएल यहाँ से शुरुआत मानी जाती है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अब एक देखते हैं कि न्यायिक सक्रियता से क्या-क्या फ़ायदे और हुए हैं। न्यायिक सक्रियता से हमारी जो राजनीतिक व्यवस्था है उस पर भी काफ़ी प्रभाव पड़ा है। कैसे पड़ा है? अब कई बार जो है विधायिका अपने विधायिका को जो काम करने चाहिए थे वो काम विधायिका नहीं करती थी, उस तरह के कानून नहीं बनाती थी। जैसे लोगों के लिए आ, शुद्ध पानी देना, उनको जो है उनको साफ़ पानी देना, साफ़ हवा देना, साफ़ वातावरण देना, इसके लिए फिर बाद में विधायिका को कानून बनाने पड़े।
कैसे बनाने पड़े? न्यायिक सक्रियता के बाद, क्योंकि न्यायपालिका के द्वारा जो ऑर्डर किया गया उसके बाद इनको बनाने पड़े। जैसे विधायिका को ना मौलिक अधिकार तो पहले से ही सबके पास था, बिल्कुल सही। तो कैदियों को जो बिना उनके मुकदमे की सुनवाई के क्यों रखा जा रहा था भाई? इसके लिए न्यायिक सक्रियता जब आई तो कैदियों के अधिकारों की बात करने बात की गई और उनके लिए कानून और बनाए गए। तो इस चीज़ से जो है न्यायिक सक्रियता से राजनीतिक व्यवस्था पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, ठीक है ना। अब लेकिन ना इसमें ये बात भी है कि इसमें इसे चुनाव प्रणाली को भी जो है और ज़्यादा मुक्त और निष्पक्ष बनाने का काम किया है। जैसे अब हम बात करते हैं कि हमारे देश में लोकतंत्र है, हम लोग खुद अपनी सरकार को चुनते हैं, यदि उस चुनाव में ही जो है भ्रष्टाचार हो तो इसके खिलाफ, इसके लिए भी जो है जनहित याचिकाएं आई हैं और उसके बाद जो है काफ़ी तरह से सुधार किए गए। जैसे जो भी कैंडिडेट चुनाव लड़ेंगे उनको बताना पड़ेगा कि उनकी संपत्ति कितनी है, आय कितनी है, उन्होंने कितनी पढ़ाई करी है। एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो 2019 में जो है जो चुनाव हुए थे उसमें किसी ए या बी या सी कैंडिडेट की जो आय थी वो थी मान लो एक करोड़ रुपए, मतलब एक करोड़ टोटल संपत्ति थी। अब लेकिन ना जब 2019 से 2024 में जब ये चुनाव ख़त्म हो गए उसके बाद ये जो ए पर्सन है जो चुनाव जीत गया, इसकी आमदनी एक करोड़, एक करोड़ की इसके बाद टोटल संपत्ति थी, और जब वो आ, सरकार से हटा तो उसकी संपत्ति हो गई सौ करोड़। भाई ये कैसे हो गई, ये बताना तो पड़ेगा ना। तो इन सब के बारे में शपथ पत्र देना होगा। तो ये आ, जो है न्यायिक सक्रियता के बाद ही ये सब चीज़ें हो पाई हैं। इससे कमियां क्या आई हैं? इसमें ये बात प्रॉब्लम आई है कि भाई इससे आ, एक नकारात्मक बात ये है कि न्यायपालिका के जो है कामकाज बहुत बढ़ गए हैं, ठीक है ना। अब भाई जो समस्याएं हल करनी चाहिए विधायिका को वो काम कर रही है न्यायपालिका। जैसे उस तरह के कानून न्यायपालिका बनवा रही है, कार्यपालिका का काम है उस कानून को लागू करना, लेकिन वो कानून <laughs> लागू न्यायपालिका करवा रही है। तो इससे ना एक प्रॉब्लम ये हुई है कि जो सरकार जो है ना, जैसे सरकार के तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, इनके इनके काम जो है बटे हुए हैं। विधायिका का काम कानून बनाना है, कार्यपालिका का काम उसको लागू करना है और न्यायपालिका का काम न्याय करना है और संविधान के अनुसार शासन करवाना है, ठीक है। तो भाई इन तीनों के काम में जो अलग-अलग काम है वो सब कुछ काम न्यायपालिका कर लेगी तो कैसे चलेगा? तो ये भी एक समस्या सामने आई है, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ें समझ आई हों, ठीक है। यही सभी बातें मैंने जो अभी बोली हैं वो यहीं पर की गई हैं, ठीक है। तो ये आप एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पर ना एक छोटा सा केस स्टडी दे रखी है, आपको ये केस स्टडी भी ज़रूर पढ़नी चाहिए जिससे आपकी समझ और अच्छे से विकसित होती है। आपको क्या लगता है कि जो भी न्यायाधीश हैं, जो जज है, वो कोई भी डिसीजन लेने में ऐसे ही करती हैं कि कानून पढ़ा और काम हो गया? नहीं, उनको काफ़ी ऐसे मुश्किल डिसीजन भी लेने पड़ते हैं। जब आप ये पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा। जैसे इसमें बोला गया है कि भाई एक समूह ने यूँ बोला कि उसने यूँ बोला कि जो शहर है, शहर में ना बहुत तरह की झुग्गी झोपड़ियाँ बस गई हैं। वो क्यों बसती हैं मैं आपको बता देता हूँ। मान लो कि जैसे आपको पता ही है कि गाँव में इतना ज़्यादा रोज़गार नहीं मिलता, तो लोग कहाँ आते हैं रोज़गार की तलाश में? शहर में। शहर में आने के बाद वो जो वहाँ पे काम करते हैं, क्योंकि उनके पास वैसे ही पैसे नहीं होते हैं, तो वो वहाँ पर झुग्गियाँ बसना चालू हो जाती हैं। आपको यही पता है कि जहाँ पर ज़्यादा झुग्गियाँ बसेंगी उन जगहों पर पीने के पानी की व्यवस्था तो सरकार को करनी ही होगी। अब वहाँ पर ना पॉपुलेशन बढ़ती जाती है झुग्गियों की। जब पॉपुलेशन बढ़ती जाती है तो वहाँ पे क्राइम रेट और वो सब तो बढ़ता ही है। इसके अलावा इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट ये होता है, अगर झुग्गियाँ किसी शहर में ज़्यादा होंगी तो वहाँ पर बाहर से इन्वेस्टमेंट बहुत कम आती है, बाहर से पूंजी निवेश कम आता है। बाहर से बोले तो विदेशों से, ठीक है ना। हमारे यहाँ जो एफडीआई की बात की गई थी ना, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, बाहर से इन्वेस्टमेंट आएगी तो हमारे यहाँ लोगों को रोज़गार मिलेगा, काम धंधे बढ़ेंगे। तो इस चीज़ के लिए एक पिटीशन लाई गई कि भैया यहाँ पर शहरों में क्योंकि ये झुग्गियाँ जो बस गई हैं इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही है, तो सुप्रीम कोर्ट ये आ, सरकार को आदेश दे कि वहाँ से वो झुग्गियों को हटाए। एक तो ये बात। लेकिन वो झुग्गियों वालों ने बोला कि भाई हम कहाँ जाएंगे, हम हम यहाँ जो रह रहे हैं ये हमारा जीवन जीने का अधिकार है, ठीक है, इसका हमारा उल्लंघन हो जाएगा। अब आप बताइए, अगर आप न्यायाधीश होते तो क्या डिसीजन लेते, झुग्गियाँ हटाते या वहीं पे लोगों को रहने देते? तो इस तरह के भी डिसीजन लेने होते हैं जजेस को, ठीक है। ये तो एक छोटा सा डिसीजन है जो कि वो बात है, लेकिन ऐसे और मुश्किल भी डिसीजन लेने होते हैं, ठीक है।